हेलो साथियों, तो बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Aarti Classes. दोस्तों सबसे पहले आप सभी को टीचर्स डे की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप ऐसे ही अपने जीवन में बढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, एक दिन आपको सफलता जरूर मिलेगी दोस्तों। तो चलिए आज के हम सभी टीचर्स पर यह क्लास हम डेडिकेटेड करते हैं, डेडिकेट करते हैं, ठीक है। तो चलिए आज के क्लास हम शुरू करते करते हैं, जिसमें हम देखेंगे इंग्लिश के Mock test नंबर 3। मतलब आज हम एयरफोर्स, आपके Airforce Exam 2020 के लिए इंग्लिश के जो नाउन चैप्टर है उसका हम जो प्रश्न करने वा-, करने वाले हैं, ये उसका तीसरा भाग है, ठीक है। इसके पहले वाले दो भाग में हम नाउन के बहुत सारे प्रश्न और उसके कंसेप्ट को क्लियर किए हैं, ठीक है। तो चलिए आज का क्लास हम आपके सामने शुरू करते हैं। ये रहा आज का आपके सामने पहला क्वेश्चन लिखा है कि town after town were conquered by him but he found no peace. बताइए, बताइए कि इसमें सही आंसर क्या होगा दोस्तों। इसमें आपको कहाँ पर गलत दिखाई दे रहा है, ठीक है, जहाँ गलत दिखाई दे रहा है आप वहाँ पर आ, अपने जो नीचे लाइव चैट चल रहा है वहाँ पर उसका जवाब दीजिए, ठीक है, ए बी सी, या फिर उसका कहाँ पर गलत दिखाई दे रहा है, क्या इसमें कमी है, ये आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, ठीक है। बताइए दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा, ठीक है। तो आप अच्छे तरह से जानते हैं कि अगर दो नाउन, अगर नाउन वन और नाउन टू, ठीक है, दो नाउन के बीच अगर कोई एक प्रीपोजिशन हो, क्या हो, प्रीपोजिशन हो, और दोनों नाउन सेम हो, ठीक है, तो वहाँ पर जो नाउन होंगे वो हमेशा सिंगुलर में यूज होगा। क्या, हमेशा वो सिंगुलर में यूज होगा, ठीक है। लेकिन, लेकिन नाउन यहाँ पर सिंगुलर फॉर्म में होना चाहिए, ठीक है। तो इसमें आपका नो एरर है, क्या, नो एरर है। आपको एग्जामिनर कैसे देगा, तो टाउन्स आफ्टर टाउन्स करके दे देगा। सबसे पहले जब नाउन का क्लास स्टार्ट हुआ था तो वहाँ पर सबसे पहले हम एक क्वेश्चन देखे थे पेजेस आफ्टर पेजेस का, ठीक है। अगर आपको क्लास किए हैं या फिर आप पीडीएफ ही सॉल्व किए हैं तो आपको अच्छे से पता होगा पेजेस आफ्टर पेजेस, ठीक है। तो पेज क्या है, एक नाउन है, और नाउन आफ्टर क्या है, एक प्रीपोजिशन है, और दोनों नाउन सेम है। तो अगर दोनों नाउन, नाउन सेम हो और एक बीच में उसके प्रीपोजिशन हो तो वहाँ पर नाउन होगा वो सिंगुलर फॉर्म में यूज होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। उम्मीद है कि आप लोग ये क्वेश्चन समझ चुके होंगे। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। ये आपके सामने रहा, आपके सामने अगला क्वेश्चन लिखा है कि all the evidences were against him and he was held guilty, no error. इसमें आपको बताना पड़ा कहाँ पर इसमें आपको गलत दिखाई दे रहा है, मतलब किस पार्ट में आपको गलत दिखाई दे रहा है इस सेंटेंस में, ठीक है। साथियों अगर सच में आपको क्लास अच्छा लग रहा है, वाकई आपको क्लास अच्छा लग रहा है, तो आप लोग एक बार इसको जरूर शेयर करें, ठीक है, क्योंकि आपके लिए इतना मेहनत किया जा रहा है। तो आप टीचर्स डे पर मैं आपसे एक चीज़ मांगता हूँ कि आप लोग इसको शेयर करें, ठीक है, इसको जितना हो सके उतना शेयर करें आप लोग दोस्तों, ठीक है। बताइए इसमें आपको कहाँ पर, इस प्रश्न में आपको कहाँ पर गलत दिखाई दे रहा है, ठीक है।
तो मैं आपको बता दूं कि इसमें गलत कहाँ है, ठीक है। इससे पहले आप बताएं, तो सबसे पहले पहले आप बताइए कहाँ इसमें गलत दिखाई दे रहा है। जो नीचे लाइव चैट चल रहा है वहाँ पर बताइए, ठीक है। तो उम्मीद है कि आप लोग बता चुके होंगे, मैं आपका लाइव कमेंट देख रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए इसमें लिखा है एविडेंसेस, क्या लिखा है? एविडेंसेस लिखा है। तो एविडेंसेस का प्रयोग, एविडेंस मतलब क्या होता है? प्रूफ होता है, सबूत होता है, ठीक है। तो कभी भी एविडेंसेस नहीं होता है, मतलब ये जब होगा तब एविडेंस ही होगा, मतलब इसमें एस नहीं लगेगा, ठीक है। इसमें ये जो एस लगा हुआ है ये एस नहीं लगेगा, ओके। और ये एक अनकाउंटेबल नाउन है, ठीक है, अनकाउंटेबल नाउन है, अतः इसका कोई भी प्लुरल फॉर्म नहीं होता है। इस बात को आप लोग याद रखिएगा, एविडेंस का कोई प्लुरल फॉर्म नहीं होता, इसमें एस या एस लगाकर इसको प्लुरल नहीं बनाते हैं। तो साथ ही सिंगुलर वर्ब वाज का इसमें प्रयोग होता है, ठीक है, इसमें वाज का प्रयोग होता है, न कि वर का, इज का प्रयोग होगा, न कि आर का, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को आप लोग भली भांति समझ चुके होंगे। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। ये रहा आपके सामने अगला क्वेश्चन, लिखा है कि my cousin is a cheater and he cheats him family members and friends too. बताइए इसमें आपको कहाँ पर गलत दिखाई दे रहा है दोस्तों, ठीक है, इसमें आपको कहाँ पर गलत दिखाई दे रहा है इस प्रश्न में। दोस्तों मैं बता दूं कि आप अभी नाउन का प्रश्न देख रहे हैं, ठीक है। जो भी छात्र नए जुड़े हैं आप लोग एक बार करके कृपया करके आप लोग इस बार सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें साथियों, ठीक है, क्योंकि आप नए जुड़े हैं और आपको समय समय पर अपडेट मिलते रहे, इसलिए आप लोग लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है। अभी आपका नौ बजे से, अभी आठ बज रहा है और नौ बजे से आपका जीके का एक मॉक टेस्ट होगा, जिसमें हम लगभग बीस से पच्चीस प्रश्न कंप्लीट करेंगे, जिस जो कि आपके मतलब सारे जो होता है ना तीन से साठ डिग्री, थ्री सिक्सटी डिग्री हम उसमें प्रश्न को कवर करेंगे, ठीक है। तो उस क्लास को भी लेना आप मत भूलिएगा, ठीक है। तो इसमें आपको कहाँ पर गलत दिखाई दे रहा है दोस्तों, my cousin is a cheater and he cheats him him family members and friends too, या फिर नो एरर, ठीक है। तो देखिए मैंने कुछ दिन पहले मतलब इसके सेकंड पार्ट में मैंने कज़न ब्रदर कज़न सिस्टर का उपयोग करने पर वर्जित किया था, मतलब इस पर मैंने रोका था कि आप कज़न सिस्टर कज़न ब्रदर ऐसा नहीं लिखेंगे, सिर्फ क्या लिखेंगे, कज़न लिखेंगे, ठीक है, सिर्फ क्या लिखेंगे, कज़न लिखेंगे। लेकिन इसमें अभी भी तो ये मतलब ये तो सही हो गया, यहाँ पर सिर्फ कज़न लिखा है, ये तो सही हो गया भाई, लेकिन इसमें अभी भी एक एरर दिखाई दे रहा है मुझे। क्या आपको वो दिखाई दिया? अगर आपको दिखाई दिया तो सच में आप अपने आप जो लाइव चैट चल रहा है वहाँ पर आप अपना जवाब लिख सकते हैं दोस्तों, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर यूज हुआ है चीटर, क्या यूज हुआ है, चीटर, ठीक है। तो चीटर, चीट में कभी भी ईआर लगाकर उसको चीटर चीटर नहीं बनाते हैं, ये एक गलत वर्ड है, मतलब ये एक निगेटिव वर्ड है, इसका उपयोग नहीं होता है। मतलब चीटर जो होता है वो ऐसे बोलचाल की भाषा में हम बोल देते हैं कि भाई वो चीटर है, लेकिन चीटर ऐसा कोई वर्ड है ही नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, चीट होगा। क्या चीट होगा। My cousin is a cheat and he cheats his his family members and no error, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, चीटर होगा, मतलब चीट, चीटर के जगह पर चीट होगा, C H E A T, cheat होगा, ठीक है। तो उम्मीद है कि आप लोग एक्सप्लेनेशन समझ चुके होंगे। अगले क्वेश्चन पाते हैं साथियों। ये, ये रहा आपके सामने अगला क्वेश्चन, लिखा है कि the committee could not came to final conclusion या फिर नो एरर। बताइए। देखिए साथियों, बहुत सारे क्वेश्चन जैसे एसएससी हो गया, दिल्ली पुलिस हो गया, तो इसमें ये जो आपको दिख रहा है वर्ड, ये कमेटी, इस वर्ड का फॉर्मेशन पूछ सकता है, मतलब मिस स्पेल्ड वर्ड दे देगा और आपको इसमें बताना है कहाँ पर ये गलत है। तो इस वर्ड को आप लोग याद रखिएगा। अब याद कैसे करना है इस वर्ड को, तो देखिए सी ओ को, ठीक है, अब डबल एम, फिर आई, फिर डबल टी और फिर डबल ई। तो इस तरह से इसको याद याद कर लीजिएगा पार्ट में तोड़कर, मतलब कॉम और I T, com और I T, ठीक है। तो इस तरह से इसको पार्ट में तोड़कर याद कीजिएगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है ये, मतलब ये मतलब बहुत सारे प्रश्न, बहुत, बहुत सारे जो एग्जाम्स होते हैं उसमें ये पूछा गया है कमिटी का वर्ड फॉर्मेशन, ठीक है। तो कमिटी जिसमें डबल एम, डबल टी और डबल ई लगता है, ठीक है। अब इस बताइए इसमें कहाँ पर आपको गलत दिखाई दे रहा है दोस्तों, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर लिखा है फाइनल कंक्लूजन, ठीक है, फाइनल कंक्लूजन लिखा है। अगर आप फाइनल का उपयोग करते हैं, अगर आप किसी सेंटेंस में फाइनल का उपयोग करते हैं तो वहाँ पर कंक्लूजन का उपयोग नहीं होगा, और अगर कंक्लूजन का उपयोग करते हैं तो वहाँ पर फाइनल का उपयोग नहीं होगा। तो इन दोनों में से कोई एक को रिमूव करना है, या तो आप कंक्लूजन रिमूव कर देंगे या तो फिर आप फाइनल रिमूव कर देंगे। तो बेहतर यही रहेगा यहाँ पर इस प्रश्न के मुताबिक हम यहाँ पर फाइनल को रिमूव कर देंगे, ठीक है। मतलब फाइनल का मतलब ही कंक्लूजन होता है और कंक्लूजन का मतलब ही फाइनल होता है, ठीक है। तो इस तरह आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन पाते हैं। इसका पीडीएफ आपको थोड़ी देर में ग्रुप में दे दिया जाएगा। अगर आप ग्रुप ज्वाइन नहीं किए तो नीचे हमारे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दे दिया गया है, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दे दिया गया है, आप वहां जाकर जुड़ सकते हैं साथियों, ठीक है। अगले क्वेश्चन पाते हैं। ये रहा आपके सामने अगला क्वेश्चन, लिखा है कि there should be no furnitures in my room या फिर नो एरर। बताइए इसमें आपको कहाँ पर गलत दिखाई दे रहा है दोस्तों, इसमें आपको कहाँ पर गलत दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो देखिए कुछ नाउन्स ऐसे होते हैं, कुछ नाउन्स ऐसे होते हैं जो दिख, मतलब दिखाई दे देते हैं सिंगुलर जैसे, लेकिन वो होते हैं प्लूरल। क्या होते हैं, दिखाई देते हैं सिंगुलर जैसे लेकिन वो प्लूरल होते हैं, ठीक है। जैसे कि फर्नीचर हो गया, कैटल हो गया, आ, कैटल हो गया, ये सीप हो गए, पोल्ट्री हो गया, ये सब सिंगुलर की तरह दिखाई देते हैं लेकिन होते ये अक्सर में प्लूरल होते हैं और इनके साथ प्लूरल वर्ब का ही यूज होता है, ठीक है। प्लूरल वर्ब का ही इसमें यूज होता है। जैसे कि यह क्वेश्चन आगे एक क्वेश्चन मैं उसमें आपको अच्छे से समझा दूंगा। इस क्वेश्चन का फिलहाल आप सही आंसर जानिए, ठीक है। तो उम्मीद है कि आप लोग नीचे जो लाइव चैट चल रहा है वहाँ पर अपना आंसर बता चुके होंगे। तो यहाँ पर फर्नीचर्स नहीं होगा, क्या होगा, सिर्फ फर्नीचर होगा, ठीक है। क्या होगा, सिर्फ फर्नीचर। मैंने आपसे वादा किया है कि आपको पूरे नाउन का जितने भी रूल होते हैं उसका एक पीडीएफ मैं दूंगा आपको, ठीक है। तो कल तक, कल शाम तक वो पीडीएफ आपको प्रोवाइड करा दी जाएगी, ठीक है, जिसमें आपको जितने भी आप क्वेश्चन किए हैं उस क्वेश्चन का उसमें अच्छे से एक्सप्लेनेशन करके सॉल्यूशन दिया गया है, ठीक है। तो उस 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 पीडीएफ को लेना मत भूलिएगा आप लोग, ठीक है। और पीडीएफ कहाँ दिया जाएगा, तो ग्रुप में दिया जाएगा। अगले क्वेश्चन पाते हैं, ये रहा आपके सामने अगला क्वेश्चन लिखा है कि Santosh lives by the principles he professes या फिर नो एरर। बताइए इसमें आपको कहाँ पर गलत दिखाई दे रहा है दोस्तों, ठीक है। इसमें आपको कहाँ पर गलत दिखाई दे रहा है, Santosh lives by the principles he professes या फिर नो एरर। तो देखिए एक वर्ड होता है प्रिंसिपल और एक होता है प्रिंसिपल, ठीक है, मतलब दोनों वर्ड प्रिंसिपल ही होते हैं। अब उनके जो वर्ड होते हैं उनमें कुछ डिफरेंस होता है। देखिए एक होता है principal, P R I N N, एक minute, P R I N C I P A L, ठीक है, प्रिंसिपल। तो प्रिंसिपल एक होता है और एक होता है प्रिंसिपल्स, ठीक है, प्रिंसिपल होता है P R I N C I P L E S, ठीक है। इन दोनों वर्ड में बहुत ही कंफ्यूजन होता है बच्चों को, और यही एयरफोर्स नेवी में मतलब ये favourite principal word favourite favourite उन लोगों का, ठीक है। तो देखिए आज के बाद आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। प्रिंसिपल्स, प्रिंसिपल समझते हैं पहले, ठीक है। यहाँ पर एस नहीं रहेगा, एस तो हम आ, उसके सिंगुलर प्लूरल बना के लिए करते हैं, ठीक है। यहाँ पर सिर्फ प्रिंसिपल होगा। देखिए प्रिंसिपल पहले बार देखेंगे हम, प्रिंसिपल देखेंगे तो प्रिंसिपल मतलब तो होता है क्या, तो सिद्धांत, थ्योरी, ठीक है। प्रिंसिपल प्रिंसिपल मतलब सिद्धांत होता है, थ्योरी होता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ लिखा है प्रिंसिपल, तो प्रिंसिपल मतलब तो क्या है, तो हेड मास्टर या फिर प्रधानाचार्य होता है, प्रिंसिपल्स। प्रिंसिपल मतलब ओ एक मिनट दोस्तों, एक मिनट, यहाँ पर मैंने उल्टा बता दिया आपको, ये उल्टा बता दिया, मतलब इसका मतलब होता है प्रधानाध्यापक और इसका मतलब होता है सिद्धांत, ठीक है। वही तो मैं सोचूं यहाँ पर ट्रिक क्यों नहीं लग रहा है, ठीक है। एक ट्रिक बता आ, आप, आपको बताना है मुझे, तो यहाँ पे एक ट्रिक क्यों नहीं लग रहा है ये मैं सोच रहा था, ठीक है। तो यहाँ पर जो ये प्रिंसिपल लिखा है, ये प्रिंसिपल लिखा है, इसका मतलब होता है क्या, तो प्रधानाचार्य होता है, मतलब हेडमास्टर होता है, एच एम होता है हेडमास्टर। और ये होगा अगर पी एल, यहाँ पर लिखा है P L P L E S आ जाए, ठीक है, प्रिंसी के बाद पी एल ई एस आ जाए तो इसका मतलब होता है सिद्धांत। क्या होता है, सिद्धांत होता है या फिर थ्योरी होता है, ठीक है। क्या होता है, सिद्धांत या फिर थ्योरी। तो इसको याद कैसे करेंगे, मैं इसको ट्रिक बताने वाला हूँ। देखिए यहाँ पर लिखा है पाल, क्या लिखा है, पाल। अगर आप आ, किसी किसी के स्कूल में, स्कूल्स में मतलब आ, पाल नाम का मतलब जो होता है ना कि जैसे कि रविंद्र पाल, संतोष पाल, ठीक है, तो इस आ, एक पाल टाइटल है, ठीक है, तो इस बात से आप लोग याद रखिएगा कि वहाँ पर संतोष पाल वहाँ वहाँ के हेडमास्टर हैं, उस स्कूल के हेडमास्टर हैं। तो प्रिंसिपल मतलब प्रिंसिपल इसको मतलब प्रोनाउंसिएशन बिगाड़ कर आप लोग याद कर सकते हैं, बस मुझे तो याद करना है, मुझे कौन सा इंटरव्यू देने जाना है, यूपीएससी का इंटरव्यू क्लियर करना है, बस आप लोग याद करने का ट्रिक याद रखिए। अगर पाल आपको दिखाई दे, पाल, वही संतोष पाल जी उस स्कूल में टीचर है, उस स्कूल में हेडमास्टर है, तो इसका मतलब हेडमास्टर हो जाएगा। अगर पी एल ई दिखाई दे जाए, अगर आप मतलब ये दो वर्ड ही होते हैं तो एक पाल तो हट ही गया, तो क्या बचा, पी एल ई वाला बचा, तो इसका मतलब क्या होता है, सिद्धांत होता है, ठीक है। तो इस तरह आप इसको याद रखिएगा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा, प्रिंसिपल नहीं प्रिंसिपल होगा, मतलब प्रिंसिपल पी एल ई वाला होगा, P R I N C I C I P L P L E, ठीक है, प्रिंसिपल ये होगा, ये नहीं होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। ये रहा आपके सामने अगला क्वेश्चन, लिखा है कि the astronomer who predicts the future has arrived. बहुत ही आसान क्वेश्चन, अगर आप थोड़ा सा भी इंग्लिश को अच्छे से इसको भाषा की तरह रूप में समझते हैं तो आप इसको बना लेंगे, ठीक है। तो इसका सही आंसर आपको बताना है कहाँ इसमें आपको यहाँ पर कहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। देखिए the astronomer who predicts the future, यहाँ पर फ्यूचर की बात की गई है और एस्ट्रोनॉमर की भी बात की गई है। तो देखिए एस्ट्रोनॉमर क्या होते हैं, तो एस्ट्रोनॉमर होते हैं जो अंतरिक्ष विज्ञानी, अंतरिक्ष के बारे में ज्ञान रखते हैं। और एस्ट्रोलॉजर, एस्ट्रोलॉजर होता है जो फ्यूचर बताते हैं, क्या फ्यूचर बताते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, एस्ट्रोलॉजर होगा, एस्ट्रोनॉमर नहीं होगा। क्या होगा, astrologer, A S T R O L O G E R होगा, एस्ट्रोलॉजर होगा, ना कि एस्ट्रोनॉमर, ठीक है। इस क्वेश्चन का आप लोग याद रखिएगा, इस मतलब इस ये वर्ड लिखा है इस बात को आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। ये रहा आपके सामने अगला क्वेश्चन, देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही इंपॉर्टेंट, मैं इसको वीवीआई का प्रश्न बोलूँगा, मतलब वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न बोलूँगा इसको, वीवीआई, ठीक है। तो देखिए मैं इसको वीवीआई क्यों बोल रहा हूँ, एक तरफ ये देखिए ये वेजेस यहाँ पे लिखा है और ये वेजेस यहाँ पे लिखा है, ठीक है। लेकिन आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर प्लूरल वर्ब यूज हो रहा है और यहाँ पर सिंगुलर वर्ब यूज हो रहा है, तो क्यों ऐसा क्यों हो रहा है, तो मैं आपको इस कंसेप्ट के बारे में थोड़ा सा अपने अपना जानकारी दूंगा आपको, ठीक है। अच्छे से सुनिएगा इस जानकारी को, ठीक है, बहुत ही आपकी ये काम, काम आने वाली है, ठीक है। तो देखिए वेजेस क्या लिखा है, वेजेस लिखा है, ठीक है। तो वेजेस का उपयोग दो तरह से होता है, वेजेस का उपयोग दो तरह से होता है, ठीक है। एक होता है आपका तो मजदूरी के रूप में, मजदूरी, और एक होता है आपका दोस्तों परिणाम के रूप में, परिणाम मतलब एक होता है लेबर के रूप में, L A B O U R, labour के रूप में। तो एक होता है क्या, तो जैसे कि अगर आप हार्ड वर्क करते हैं तो आपको अच्छा परिणाम मिलेगा, मतलब रिजल्ट के बारे में, ठीक है, रिजल्ट के बारे में, S R E S U L T, result के बारे में, ठीक है। अब देखिए किसमें सिंगुलर लगेगा और किसमें प्लूरल वर्ब लगेगा, ये मैं आपको बताने वाला हूँ। अगर आपका उपयोग, अगर आपका वेजेस का उपयोग मजदूरी के सेंस में हो, मान लीजिए कि आपका अब मजदूरी के सेंस में आप इसको कैसे पकड़ेंगे, तो ये पकड़ेंगे कैसे, तो आप उसके सेंटेंस को पहचान कर, जैसे कि मान लीजिए सेंटेंस ये है, मैं इसको मिटा रहा हूँ, ठीक है, इसको मैं मिटा रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए सेंटेंस आपका ये है कि wages are paid in cash, W A G E S, wages are, देखिए यहाँ पर है प्रश्न, wages are paid in cash, तो यहाँ पर आपको इज लगा कर दे देगा, वेजेज या वेजेज इज या फिर आर, वेजेज इज या फिर आर, देखिए वेजेज इज या फिर are paid in cash, paid in cash, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा आप बताइए, अगर यहाँ पर पेड इन कैश मतलब एक मजदूरी की बात आ रही है, ठीक है, मतलब उसको पैसा दिया जा रहा है, क्या किया है तो मजदूरी किया है, वेजेज किया है, वेज किया है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर होगा आर का यूज होगा, ना कि इज का। इज यहाँ पर गलत होगा, आर सही होगा, ठीक है। अगर वहीं पर वेजेस का यूज अगर हार्ड वर्क के बारे में हो, परिणाम के बारे में हो, अगर किसी चीज़ का परिणाम के बारे में हो, मतलब जैसे कि आपका एयरफोर्स का एग्जाम है, इसका परिणाम जल्दी आने वाला आने वाला है, मतलब इसका रिजल्ट आने वाला है, तो इसमें वेजेस का उपयोग करेंगे, लेकिन वहाँ पर हम सिंगुलर वर्ब का यूज करेंगे, ना कि प्लूरल वर्ब का। यहाँ पर इज का यूज होगा, ना कि आर का यूज होगा, ठीक है। तो इस बात, इस दोनों बात को आप लोग याद रखिएगा। मैं एक बार फिर से दोहराना चाहता हूँ आप लोग, आप लोगों के लिए कि वेजेस का उपयोग एक तो होता है सिंगुलर के रूप में और एक होता है प्लूरल के रूप में, ठीक है। तो प्लूरल के रूप में कब होगा, तो प्लूरल के रूप में होगा जब परिणाम की बात हो, रिजल्ट की बात हो, ठीक है, सॉरी मजदूरी की बात हो, मतलब आर हो, उसमें वर हो, ठीक है। अगर प्रेजेंट में तो आर होगा, अगर फ्यूज फ्यूज लास्ट में है तो भूत में है तो पास्ट में है तो वहाँ पर क्या यूज होगा, वर का यूज होगा, ठीक है। किसमें, अगर मजदूरी की बात हो तो मतलब इसमें, ठीक है। और अगर परिणाम की बात हो, अगर रिजल्ट की बात हो तो वहाँ पर सिंगुलर वर्ब का यूज होगा, इज होगा, आर होगा, सॉरी इज होगा, वाज होगा, ठीक है। तो इस बात को आप लोग याद रखिएगा दोस्तों, ठीक है। तो आज का हमारा क्लास यही खत्म होता है साथियों। तो कैसा लगा आपको यह क्लास, आप मेरा ये लेक्चर कैसा लगा आपको, अपने बहुमूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। और ये क्लास आपको कैसा लगा एक बार आप सब लोग फीडबैक जरूर दीजिएगा दोस्तों, मैं बेसब्री से आपके फीडबैक का इंतजार कर रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए साथियों मिलते हैं नौ बजे, और आप सभी लोग नौ बजे क्लास में जरूर आइएगा, ठीक है। अभी नौ बजे, अभी जो नौ बजने वाला है रात के नौ बजे, इसी इसी में यही में क्लास होगा, ठीक है। तो अपना फीडबैक हमें बहुत ज़रूर दीजिएगा आप लोग, और फीडबैक हमें दीजिएगा। और क्लास को अभी तक आप सब्सक्राइब शेयर नहीं किए हैं तो एक बार जरूर सब्सक्राइब और शेयर करें। चलिए साथियों, जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं नौ बजे। जय हिंद, जय भारत।